कुश्यन नमर 46 से रिजूम करते हैं, 45 तक हम नहीं नेटवर्क के कुश्यन दीखे थे तो पहले हम देखते हैं, कुश्यन नमर 47 से सुरू कर देते हैं इंदे सर्किट बहुता, सर्किट दा करेंट थ्रोव E2 E2 के थुरू current हम से पुश हो जा रहा है, E2 है ये वाला है, जो highlight किया है इसके थुरू current हमें बतानी है, रहिस्ट रहे हमारे सारे एकी value के है तो 1A क्या है, charging है कि discharging है, charging का मतलब कि current को बहार भेज रहा है मतलब current को absorb कर रहा है, charging का मतलब कि battery charge हो रही है, तो current ऐसे आएगी और discharge का मतलब कि अगर ये positive negative है, तो current बहार जा रही है, मतलब ये battery discharge हो रही है तो ये इसकी direction के लिए charging, discharging शब्द का हमने इस्तेमाल किया है अब यहाँ पर क्या है यहाँ पर main चीज क्या है कि question में ही हमको दे दिया क्या है कि I1 और I2 की value क्या है तो इसमें कुछ भी मतलब ज़्यादा करने वाली बात नहीं थी यहाँ पर ये चीज है कि I1 आ रही है ऐसे और I2 जा रही है नीचे से तो इसमें जो current जा रही है इसमें वो हमारा I1-I2 जा रही है मतलब माइनस 1A जा रही है यहाँ बोले तो 1A जा रही है बट इसके अंदर जा रही है अंदर जा रही है तो उसका मतलब कि charging हो रहा है तो इसमें और कुछ भी निदा question में उसके बाद यह question है equivalent relations पूछा है A और B के बीच में इस figure के अंदर यह A है यह हमारा B है तो यहाँ पर क्या करना है 1.5, 1.5 हमको दिख रहा है parallel में इसको हम parallel लगा देंगे और इनका भी parallel लगा देंगे तो यह 0.75, 0.75 हमारा बन जाएगा अब 0.75 इस 1 के संग जोड जाएगा यह जो 0.75 निकला यह इस 1 के संग सीरीज में हो गया तो यह बन गया 1.75 ऐसे ही 1.75 मीचे बन गया अब 1.75, 1.75 का हम आधा करेंगे वो आगया 0.875 और उसके संग फिर इस 1 को जोड देंगे तो 1.875 ऑप्शन यह इस वज़े से सही आ जाएगा तो ज्यादा कुछ निया, parallel सीरीज यहाँ पर लग रहा है तो अब आते हैं कुछिन नंबर 46 पर कह रहा है कि electrical energy consumed by an appliance of power rating p watts connected across its rated v volt for t hours electrical energy की बात कर रहा है तो यहाँ पर क्या आ रहा है कि consumed by an ठीक है अब rating p watts तो यहाँ पर हम जो 1 kilowatt hour लिखते है kilowatt hour, hour तो इसमें भी है ठीक है, 40 hours तो यहाँ पर kilo लिखने की वज़े से हमें नीचे 1000 से divide भी करना पड़ता है क्योंकि हम kilo उसमें डाल रहे है किलो डालने के लिए हम यह कर रहे है मतलब या तो आप into 10 की पावर 3 लिखो या आप सीधे से kilowatt लिख दो या यह लिख दो p into 10 की पावर 3 वाट या फिर pt किलो वाट एक ही बात हुई क्योंकि हमने 10 की पावर 3 डाला तो नीचे डिवाइड भी करना पड़ेगा इस वज़े से हमारा option भी सही होगा और जो w होती है energy वो हमारा p into d के एककल होती जो पावर है और जितने time के लिए पावर यूज हुई है तो यही से formula निकला pt तो हमारा main है और यह उसकी unit है kilowatt hour क्योंकि किलो किया है इसलिए वो 1000 से divide कर दिया है next है 49 तो यहाँ पर कहरे है in the given circuit inductance is L1 and L2 ठीक है इफ यह पता करने है if L1 is 2L1 लब L1 and 2 की बिदमे relation दिया है और L equivalent दिया है आमको 0.7 तो L equivalent टोटल दिया है L1 and L2 की बिदमे relation दिया है वो हमको निकालना है अब क्योंकि हमारे L resistance की तरह ही काम करते है तो यह मालोगी यह तीन resistance है तो पैरलेल में है एक series में है तो उनका calculation करके हमें solve करना है मनदब L1, L2 को जब करेंगी तो L1, L2 upon L1 plus L2 और यहाँ पर आप क्या करो यह जो relation है तो यहाँ पर L1 को 2L2 से replace कर दो तो यह क्या बन गाएगा 2L2.L2 upon 2L2 plus L2 तो यह क्या बन गया 2L2 का square upon यह अपका 3L2 L2 से L2 square गया तो आपका L equivalent क्या आ गया 2 by 3 L2 यहाँ से अगर देखें तो आपका L equivalent क्या आ गया देखो यह यहाँ पर भी यही चीज़ा रही है इसी में दिखा ज़ते है 2L2 by 3 ठीक है 2 by 3 L2 या तो अब यह L equivalent की value दिया तो यहाँ से आप L2 निकालो L2 आ गया 0.3 और इसी से आप L1 निकाल लोगो आ गया 0.6 easy था question यह आपने 0.3 और 0.6 निकाल दिया उसके बाद question number पहले देख लेते हैं 51 find the power delivered absorbed by 120 volt source तो यह 120 volt source है यह power deliver यह अब्सॉर्ब कर रहा है इसकी current है यह direction बताएग अगर इससे current जा रही है तो deliver कर रहा है power को current इसमें आ रही है तो absorb कर रहा है यहाँ पर हम लगा देंगे तो यहाँ पर सीधे से क्या कर सकते है 120 volt और 30 volt की quality opposite है तो यह एक दूसरी को clash करके खटम कर देंगे तो यह हो जाएगा 120 minus 30 is 90 volt और total essence of 45 तो इससे current आ गई 2 ampere अब 2 ampere current आ गई तो यह power को deliver कर रहा है क्योंकि यह ज्यादा बड़ा voltage source है 30 volt के comparison में तो current इससे बाहर निकल ले कितनी निकल ले 2 ampere इसका voltage कितना 120 तो power कितनी होगी वेंट आई मतलब 240 volt 240 watt जो है यह power हमारा deliver कर रहा है तो यहाँ पर केवल answer पर यह भी नहीं था कि deliver के अबसर्बर केवल value बतानी थी तो deliver कर रहा है उसके बाद question यह आता है 50 यह अच्छा question है कि in the circuit zone if we connect a source of 2 volt with the internal resistance of 1 ohm 1 ohm के संग हम एक 2 volt का source कर दें जोड़ दें okay at a a dash इस a a dash पे इस पे with positive terminal at a dash and then the current through r is फिर इस r से कितनी current हमारी flow हो की तो हमको यह बताना है उसके पहले क्या करना है यह जो मैंने green से क्या है कि हमें इसका source transformation करना पड़ेगा सबसे पहले इसका source transformation किया हमने यह यह बन गया 1 volt 1 volt और यह हो गया 1 ohm इसके संग series में फिर से 1 ohm सीरीज में है और यह हमने अलग से लगाया है कितना 2 volt और 1 इसका सीरीज में resistance है internal 1 ohm इस सारी condition की बात है और इसके around हमें निकालनी है value तो अब हम क्या करेंगे इसको फिर से वो करेंगे अब इसमें हमने क्या किया है कि इस दोनों को resistance को जोड़के 2 ohm बना दिया है हमने यहाँ पर भी source transformation लगा दिया तो यह voltage source और resistance क्या बन गया current source मन गया 2 ohm का और parallel में resistance यह parallel में हमारा वाला resistance 2 ohm और यह जब इन दोनों को जोड़ा है उपर जो resistance है तो यह 2 ohm बन गया अब फिर से इसका वापी से source transformation कर दिया तो यह 1 ohm बै 2 ohm current आ गई तो यह current यह वाली current और यह वाली current मिलके कितनी बन गया 2.5 ohm और यह resistance हमारा कितना बन गया यह दोनों तो यह 1 और यह 2 मिलके बन गया 2 ohm बै 3 और एक हमारा यह बन गया अब सीधे से यह बन गया कि यह current है total यह इन दो resistance में जा रही है तो सारा खेलिया पर source transformation का ही हमने किया है बार बार अब यह current दो जगे जा रही है तो इस वाले में कितनी जाएगी तो उसके लिए हम total current में इसको multiply करेंगे opposite वाली resistance को 2 by 3 को multiply कि आप हम total कर दिया यहां से value आगी कि 0.625 ampere हमारा current जा रही है इस वाले resistance में जाएगी अगर हम इसके संग 2 volt का एक battery और एक internal resistance 1 ohm का जोड़ देते हैं तो इस वाले में जाएगी यह 0.625 ohm sorry ampere current ओके तो यह हो गए उसके बाद देखते है next 52 52 में क्या कह रहा है कि इंदा circuit vs is यह vs की value हमसे पूछी जा रही कि इस circuit में जो vs है यह क्या है यह मैं बता रहा है यह 4 ohm का resistance है यह 8 volt इसके across voltages है इससे तुरहत हम current निकाल लेंगे तो 8 बाद बाद 2 ampere current आ गई तो इस circuit में 2 ampere current फ्लो हो रही है अब इसमें दोको 2 ampere current फ्लो हो रही है और total resistance के इतना है चार हो दो 6 ampere 6 ohm sorry resistance से total 2 ampere current है तो इससे voltage vs total के निकाल सकते हैं सीधे से तोनों को multiply करते हैं कि 12 volts आ जाएगा तो एकदम आसान से question इस वोल्ट हो गया उसके बाद question 55 देखेंगे 55 में देखते हैं in the circuit the maximum power that can be transferred to load ZL तो maximum power कितनी जाएगी तो फिर वो हमको बताना है तो Vth square upon 4 Rs या RL यह हमारा formula होता है maximum power MPD के तो V हमें पता होना चाहिए तो V यह है और इसके लिए हमें इसका जो यह रही स्टैंस वाली यह parallel branch इसका टूटल निकालना पड़ेगा जो ZL के लोगा अगर आपको maximum power देनी है तो दो यह ZS is equal to ZL condition तो लगेगी XL होता है omega L जो हमारा inductive reactance होता है तो 100 और यह 10 milli हंडी की जो value है 100 कहां से आया जो frequency हमारी में थी जो voltage source था इसके अंदर जो frequency थी sorry यह current source है इसकी frequency तो वहां से 100 आया इसको 1 बना दिया तो हमारा जो आ जाएगा 10 root 2 का square यह पूरी जो R में से value हो इसको उठाएंगे और यहां से यह जो हमने 10.04 निकाला इसको इसको जब solve करेंगे तो 2000 वार्ट हमको देदेगा maximum power फिर ग्राफ थोरी का question है तो ग्राफ थोरी के question में कह रहा है कि network के पास 10 node है 17 branch है तो जो formula बताया था B-N plus 1 सीधे से वो formula लगा रहा है 17-10 plus 1 मतलब हमारा 8 तो 8 हा जाएगा तो यहां पर number of mesh equations जो पूछ रहा है number of independent mesh equations required to solve the network is 8 यह हो गया उसके बाद question 54 में आता है कि in applying superposition theorem, superposition theorem की बात कर रहा है कि to the branch determine branch current and voltages तो voltage source are sorted तो क्या करना पड़ेगा actually मैं पूछ रहा है तो हमें voltage source को sort करना पड़ता है current source को open बस basic सा इतना यह मैं बता होना चाहिए इसके लिए question 56 पे आते है कि in the following figure the voltage across C1 यह C1 के cross voltage हमको बताना है will be तो यह voltage है यह divide होगा दो उसमें अब क्योंकि capsidence हमारा उल्टी दरीके से काम करता है तो जो resistance और inductance में current जैसे divide होती है यहाँ पे capsidence में हमारा voltage वैसे divide होगा मतलब कि जब हम लिखेंगे total voltage यह 300 लिखा इसमें opposite वाला हम capsidence लिखेंगे मतलब अगर C1 के थरो voltage निकालना है तो हमें इस opposite वाले को लिखना पड़ेगा upon total तो 2 plus 1 3 microfarad तो microfarad से microfarad कर गया और 3 से 100 यह 200 वोल्ट हमारा होगा तो उल्टे fashion में हमारा distribute होता है मतलब जो 300 वोल्ट है इसके around 200 हो जाएगा इसके around 100 वोल्ट हो जाएगा distribute बाकी पूरा explanation है सबकी कोई ज़रुवत नहीं है उसके बाद next चलते है 57 पे यहां आद कहा रहा है कि in the circuit zone below the terminals A and B are short-circuited the terminals A और B को ऐसे करके short-circuit करती है the current down from the battery is so battery से कितनी current हमें मिलेगी वो हमको बताना है तो easy है जब इसको short-circuit कर दिया तो यह resistance और यह resistance दोनों parallel में हो गए क्योंकि इनका common एक में से दिखाऊं एक तो यह common node है और यह पूरी एक common ही node हो गई A और B एक ही जैसे हो गई जब इनको short-circuit कर दिया तो parallel में यह देदेगा R by 2 और current क्या होगी total voltage V upon R by 2 अब यह 2 चड़के उपर बैठ जाएगा तो यह 2V divided by R आ जाएगा तो इसलिए answer B हो गया इसका उसके बाद आता है 59 The current I in the following circuit is यह current पूछिए है इस circuit के अंदर हम से तो इसको करने के लिए पहले voltage source पे थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि voltage source हमारे opposite quality में लगे है और parallel है यह parallel है इसकी वज़े से क्या होगा कि हम जब I लिखेंगे तो VA-BB लिखेंगे और upon जो भी resistance है यह 30 क्यों क्योंकि यह जो दो पॉइंट है एक यह पॉइंट और यह जो voltage source है भी वह इस जगे होगा इस इस resistance पे अगर हम निकालेंगे current तो वह हमारा कुछ ऐसे आ जाएगी VA-VB upon 30 अब VA 100 की एक वाल है VB भी 100 की एक वाल है तो यह 0 देदेगा तो current ही 0 MPR हो जाएगी तो कोई current flow नहीं होगी तो इसका answer 0 हो जाएगा उसके बाद 60 पे आते है Next देखते हैं question number 60 यहाँ पे कहरा है in the following figure the equivalent resistance between terminals A and B तो मालोग यह terminal ने इनके पीज में equivalent resistance हमको बताना है तो यह साफ दिख रहा है कि 75 Ohm यह 50 Ohm और यह 50 Ohm यह तीनो ही parallel में है Okay, because यह point यह point एक ही है यह point यह point एक ही है तो पहले 50-50 का आधा कर लेते है तो 50-50 parallel में हमको जो देगा 25 तो 75 और 25 अब हमारा parallel में बचे तो यह नीचे add हो जाएगा तो यह हमारा कुछ इस तरीके 75 by 4 आ गया अब 75 by 4 जो आया उसको हम 100 के संग series में कर देंगे क्यों यह देखो यह series में 100 के संग तो 75 by 4 प्लस 100 तो यह हमको 75 plus 400 upon 4 यह हो जाएगा तो 475 upon 4 इसको solve कर लेंगे तो यह आजाएगा 118.75 करके यह value होगे यह value आ जाएगी यह यही चीज है कि यह इसका दुगना है तो 75 का 2 times 958 तो मैंने इससे direct solve कर लिया उसके बाद इस question में भी equivalent capacitance निकालना है between terminals A and B देखो यहाँ सीधा सा है कि जब हमारे capacitance होते हैं वो उल्टे तरीक ऐसे काम करते है resistance के तो series में है तो उनको parallel के तरीट करना है parallel है तो series की तरह है तो c और c जो series में है वो parallel के तरह हो जाएगे तो वो हमको दे देंगे c by 2 okay दूसरे उससे लिखा जाए तो यह हमको दे देगा यह दोनों यह c parallel c होगा इसको solve करो तो आप ऐसे solve करो c into c और upon 2c तो यह हमको c by 2 दे देगा और c y to c y to parallel में जो है उनको directly add कर सकते है आप तो यह हमको c दे देगा तो answer c हो जाएगा फाइनल तो यह से easy questions है उसके बाद देखते है कुश्चन शुक्ती 3 कि Norton Theorems is Das Thevene's Theorem तो Norton Theorem is same as, ऐसा नहीं है, converse ऐसा भी नहीं है, can't say none of these है ऐसा कोई खास relation नहीं दोने की बीच में हम कह सकते है कि Norton Theorem इसका यह है उसके बाद question कर्चा voltage law is known as, तो voltage law जो है वहारा conservation of energy पे based होता है और वहारा conservation of charge पे होता है KCL और KVL energy पे होता है यह छोटा सा question है दो बार sale म पूशा गया, उसके बाद next question पर आते है, 61 पर, in a series RL circuit हमारा R 20 Ohm है, L.1 Henry है, frequency हमारी 50 Hertz है, यह दो तीन values दी है, the impedance of the circuit would be double by making the value of R, तो हमें impedance को double करना है, तो हमें R में क्या change करना पड़ेगा, तो इस तरीके से होगा, पहले Z निकालना पड़ेगा, find Z और उसको 2 times करना है, तो देखो, L.1 Henry, frequency 50 Hertz, तो XL निकालेंगे, inductive reactance, तो हमारा 2 into 2 pi FL, 2 into 3.14, 50, और into 0.1, क्योंकि 0.1 Henry है, तो यह 31.4 दे दिया हमें, अब यहां से निकालेंगे Z, जो कि root R square plus XL का square होता, हमने पीछे के दो question में भी देखा है, तो root R मदब 20 का square और 31.4 का square, इसने दे दिया 36.25 value ह में, अब हमें नया, इसी formula को दोसरी बार लिखना है, जब इसमें हम Z को बदल के हमने क्या करती है, जो 36.25 उसका दुगना, 72.5 कर दिया, यह देखो, 72.5, और solution में XL की जगे तो वह ही लिखेंगे, और R की जगे X square कर दिया, आप किवल इस equation से आप X की value निकाल दो, जो किया source देता है, पैरलल में एक resistance देता है, और current source with an impedance in parallel, तो इसका option ही हो जाएगा, फिर यहां देखते हैं, यह क्या कहा रहा है कि थेवने सिक्विलें 62 में, थेवनेल इक्विलेंट voltage and resistance for the circuit shown when R2 is considered at the load resistance, अगर हम इस R2 को load resistance की तरह माने, तो हमको RTH और VTS की value बतानी है, तो ऐसा ह में करना है, इसको solve करने का देखते हैं, तो पहले जब हमें VTS की value बतानी है, मतलब हमने यहां node लिखनी है, जैसे हमने A और B node लिखा है, अब इसके around voltage होगा, इस branch के around, तो वही हमारा VTS होगा, तो हमने इसको ऐसे कर दिया और बागी को हटा दिया, अच्छा इसको नीचे स पता चलना है, कि अगर इस 2 ohm के around हमें VTS निकालना है, तो यह जो 7V आसके just parallel में वही इसके around होगा, तो VTS तो हमारा 7V आ गया, तो अब option यह 28V, 21V होगा गलत, अब यह तो 7V 0 है, यह 7V 7 है, अब RTS निकालने के लिए क्या करेंगे, जो यह voltage source है, इसको short circuit कर दिया, इस voltage source को भी short circuit कर दिया, और इसके around निकालना है, इसके around निकालने के लिए हमें RTS निकलेगा ही ने, क्योंकि यह वाला path short circuit है, और यह जो forum है, पर यह तो open है, इसके संग parallel में क्या है, कुछ भी नहीं है, वो कि यह कुछ इस तरीके से बोल सकते हैं, कि यह तो forum आपने बना दिया, औ इसके around यह भी जोड़ा है, और यह भी जोड़ा है, इस तरीके से, यहाँ पर RTS जो हो जाएगा, वो 0V हो जाएगा, तो यहाँ पर यही में चीज थी, RTS जो है, वो हमारा 0V होगा, तो option A यहाँ पर सही होगा, और हमारा VTS 7V है, वो तो देखके ही पता चला तुरंत, उसक यहाँ पर question 66 पर आते है, कि a network which contains one or more than one source of EMF, तो जो एक एक से जादा source of EMF रखते हैं, तो वो सारे active network होते हैं, जो energy दे सकते हैं, okay, मतलब वो electric network भी होंगे, बट precisely वोले तो वो active network होंगे, next question देखते हैं, 67, तो यह simple वही question है, जो mass graph theory में लगता है, जो B-N plus 1 होता है, तो हम B-N plus 1 देखेंगे, तो यहाँ कहें भी B-N plus 1 नहीं है, बट क्योंकि यह N-1 bracket में, तो इसको जो open करेंगे, तो यह B-1 और 1 हमारा यह plus का हो जाएगा, B-N plus 1, इस वैसे हमारा option C सही है, तो जब हमें निकालना होता है, number of equation to be solved, किसी भी mass analysis में, graph theory के according, तो B होनी चाहिए, number of branches, N होना चाहिए, number of node, तो यह formula बहुत important है, यह directly यह formula पूछा है, इसके related questions भी पूछ चुका है, पर आता है, 71, कि तो यह circuit वोल्स properties are same in the either direction, तो वो कैसे bilateral circuit होते है, आप current इधर से भेजो, चाहिए, उधर से भेजो, दोनों जा सकती है, जैसे कि हमारा register, और unilateral circuit कान से होते है, जैसे diode, diode का specific है, कि आप किस quality समझा, P side से भेजरे हो current को N side से, तो वो forward है, reverse wise हो जाएगा, तो कि वोल एक ही side से current को आगे भेज सकता है, तो यह unilateral हमार उसके बाद आता है, question number 72, कि at half power frequency, power down in the circuit is, तो half power frequency पर जो power down भी होगी, वो भी half ही होगी, तो I square R तुमारा normal formula उसमें 1 by 2 और हो जाएगा, तो यह चोटा सा question था half power frequency का, तो यह याद रखेंगे, okay, उसके बाद आता है, 68, according to the maximum power transfer theorem, maximum power will be transferred from the source to the load when, सीधा सा question है, जब source impedance is complex conjugate हो इक्वल होगा, तो ZL हमारा is equal to ZS और complex conjugate, यह कब की बाद होती है, AC जब हम पढ़ते हैं, AC sublates पढ़ते है, तो, और normally ZL is equal to ZS होता है, पर यहाँ पर important यही था है, कि देली मेट्टो का कुशन था है, बेसनल का, कि यहाँ पर complex conjugate शब्त आएगा, equal तो होगा, बर directly equal नी, complex conjugate की equal होगा, ओके यह, ZS is equal to यह, फिर बात करते हैं, 73 की, कुशन नमर 73 देखते हैं, यहाँ पर बात हो रही है, कि अंडर था कंडिशन और मेंग्जर पावर टांसफर, अब वोल्डे सोर्स डिलीवर सा पावर फिफ्टी वार्ट, तो MPD की कंडिशन लग रही है, तो पावर ज पावर टांसफर, यह, फिफ्टी वार्ट का पावर लोड को टांसफर कर रहा है, तो पावर जनरीट कर रहा होगा, तो यह, बहुत बहुत ही जादा इंपॉर्टन यह, जो एक कुशन है, कि जो एफिसेंसी की बात ही, कि अगर आप MPD भी लगाते हो, और मैग्जम पावर के efficiency 50% ही होती है, तो मैं बलाब maximum efficiency 50% हो सकती है, तो 50% हो सकती है, मतलब कि अगर वो 100 Watt generate कर रहा होगा, तो उसका आधा वो deliver कर पा रहा है, इस formula से हमारा ही 100 Watt आजाएगा, 50 का दूगना, 50 कीजी के कुछ भी value हो सकती, मानलों के दें कि 200 Watt वो load को देता है, और generate कितना करता है, तो वो 500 Watt generate कर रहा होगा, तो हम इसे 2 times कर देंगे, जितना वो deliver कर रहा है, उसका 2 times, या फिर जितना generate कर रहा है, उसका आधा ही वो deliver कर पाएगा, तो उसमें 1 by 1 half कर देंगे, इस तरीके से हो गया, उसके बाद आता है, अब passive network contain, तो passive network के पास में कोई भी source of EMF नी होगा, तो एक, दो, तीन वले option तो बिलकुली गलत होगा, मतलब कोई होगा यह नही source of EMF, फिर बात करेंगे, कर्चॉफ law is applicable to, कर्चॉफ के लोग कब applicable है, कुशन दो बार आ चुका है, तो इसमें condition है कि बोथ AC और DC के लिए, तो KCL, KVL हमारा दोनों पर ही लग सकता है, इसमें कोई DC, AC वाली बात नहीं है, passive active ऐसा कुशन नहीं है, दोनों पर लग सकता है, तो यह चीज हो गई, यह जादा बेटर option है, active network में भी लग सकता है, तो यह भी सही है, बट वो जादा बेटर option है, यहाँ पर कुशन थोड़ा सा अलग है, if B is the number of branches in a network, containing sources and resistance, and A is the number of nodes, present in the network, then the number of equation to be solved using nodal analysis, कितनी चाहिए होंगी, तो यहाँ पर हमें जो बात करी गई, कि nodal analysis solve करने के लिए, हम कितनी चाहिए है, हमें किवल N-1 ही चाहिए equation यहाँ पर, यहाँ बात करी जाए तो A-1 ही चाहिए, इस question के according, A-1, बदलब number of node-1, अगर हम KCL की बात करें, या nodal analysis की बात करें, तो अगर वहाँ पर के बुशते है, number of independent mesh equations, जब हम लगाते है, N-B plus 1, जब हम यह formula लगाते है, sorry, B-N plus 1 होता है वो, B-N plus 1 होता है, तो जब number of independent, हम किसकी बात करते हैं, mesh equations की बात करते हैं, mesh equations, यहाँ पर हमने किसकी बात करी है, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, nodal equations की, यह difference समझेंगे, वहाँ पर free होता है, B-N plus 1, यहाँ पर N-1 रहता है, आपका B का कोई difference नहीं, no branch, number of branch से कोई मतलब नहीं है, okay, node से मतलब है, तो node minus 1, तो यहाँ पर क्योंकि A दिया है, तो इस question में, यह answer में A-1 हम कर देंगे, तो यह 74 का answer, repeat हो सकता है, short question है, इन exam से पूछे चाह सकता है, चोटे होटे exam से, कि single frequency equivalent circuits होते है हमारे, multi frequency नहीं होंगे, equivalent independent frequency होंगे, ऐसा भी नहीं है, और band frequency होगी, तो ऐसा भी नहीं हो, क्योंकि अगर independent कर देंगे, तो वो तो किवाल DC के लिए वोल सकते हैं, कि इसके पास R इतना है, L इतना है, और C इतना है, एक series resonant circuit है, बल्दब L, R, C उसमें तीनों मौझूद है, series में, the value of quality factor is, quality factor हमसे पूछ रहा है, तो quality factor के value हमको पता होने चाहिए, तो quality factor हमारा हो गया, और 1 by R, root L by C, यह formula बहुत important है, quality factor का यह formula हम याद करेंगे, तो 1 by R, root L by C होता है, तो हमारा quality factor, जब हम 1 by R, R के जगे 2 लगा दिये हमने, और यह हमने इनकी जो L और C की value है, यह लगा दिये तो यह solve हो क्या आगे 50, तो 50 हमारा quality factor की value होगी, तो quality factor हमारा क्या होगी, 1 by R, root L by C, is 1 by R, root L upon C, quality factor, उसके बाद जखते हैं 76, next जखते हैं 76, जब हम दो फॉलिएंगे, इस 2, कौन से स्टेट्मेंट, टू हम से यह पूछो जा रहा है, तो थैवनेल, रिदक्शन के इन बी यूज, अनली अब देर आर नो करेंट सोर्स, तो ऐसा नहीं है, थैवनेल, तो हम करेंट सोर्स के संग भी लगा सकते हैं, इन AC circuits, KCL holds only for average current, and not for instantaneous current, तो ऐसा नहीं, KCL वहनेल, यह सब गलत है, कैप सेटर्स है, जब जनरली less lossy than inductor, तो ऐसा भी नहीं है, इन लीनेर, इन लीनेर नेटवर्क के पास भी डिपेंट सोर्स हो सकते हैं, यह फिर नेटवर्क के अंदर डिपेंट सोर्स हो सकते हैं, तो यह हमारा सही होगा, केवल ओ केवल, उसके बाद बात करते हैं, इस कुश्चन की, and equivalent single current source between A and B, एक ए और B के बीच में, equivalent single current source की बात कर रहे हैं, यह B है, यह A है, इनके बीच में, विल B, वो हमको बताना है, तो यह एक अलग हमारा current source है, वन एमपेर का, और यह जो पूरा जितना मी हमारे यह बना हुआ है, यह इसको हटागी केवल, एक current source की बात हो रही है, तो देखो, पहले हम, क्या निकालेंगे, RTS निकालेंगे, उसके लिए R circuit का R जैन करने के लिए, बाकी सब को हम उनके internal dependencies से replace कर देंगे, मतलब सारे current source को open circuit, और voltage को source circuit, यह open हो गया, यह close, यह close, इस तरीके से, तो A और B के around में, हमारा R की value कितनी देदेगा, हमारा, दोनों 10 और 10 parallel में है, तो देदेगा 5 ohm, तो 5 ohm देदे रहा है, तो option में देखो, 5 ohm आ गया, तो question number 79 का, B या तो सही होगा, या तो फिर यह सही होगा, अब ही current हमने नहीं निकाली है, equivalent registers निकाला है, 5 ohm, हमारा कितना जाएगा, तो एक ampere तो यहां से जा रही है, तो वो इसमें जाएगी, और एक current यहां से आएगी, अब इस branch को देखते है, यह जो पूरी branch है, यह वाली, इसमें 5 volt है, और 10 volt उसके opposite में है, तो कितना आ गया, 5 volt आ गया हमारा voltage, और 5 volt आ गया, और यह जो दो resistances है, यह दोनो parallel में है, तो यह कितने बना देगे, 5 ohm, तो यहां बे भी क्याएगी, जो उसमें जो दूसरी current जा रही है, यह वाली, यह भी 1 ampere ही जाएगी, तो 1 plus 1 ampere, 2 ampere बन गई, इसकी वज़े से क्या है, कि 2 ampere 5 ohm हमारा answer आ गया, कि इसके बीच में अगर देखेंगे, तो R equivalent तो R AB हमारा आएगा 5 ohm, और इसी वाली branch में कितनी current flow होगी, तो वो 1 ampere इधर से आएगी, और 1 ampere इधर से आएगी, दूनों दरब से तो 2 ampere flow हो जाएगी, उसके बाद देखते है 77, कि as per thevenin theorem, if internal impedances are not known, independent voltage and current sources will be, अगर internal impedances हमें नहीं पता हैं, तब हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर कुछ भी निदा सिंपल सा था, कि voltage source को हम किस ते replace करेंगे, short circuit से, और current source को किस ते replace करेंगे, open circuit से respectively, बज़ इतना ही यहाँ पर था, और 82 देखते हैं, कि a linear element satisfies the property, या properties of, एक linear element जो होता है, तो वो दोनों superposition और homogeneity, दोनों की property को बो satisfy करता है, यह हमें सब pair में चलते हैं, superposition और homogeneity, उसके बाद देखते हैं, question number 83 पे, the thermal equivalent RTH for the circuit, तो इस तर्क यह भी है, इसके equivalent हमें RTH बताना है, तो यहाँ पर प्राप्लम क्या है, कि हम इसको open circuit नहीं कर सते हैं, क्योंकि यह जो current source है, dependent current sources है, independent नहीं है, इसको हमें include करके करना पड़ेगा, तो इसको include करके करना पड़ेगा, तो फिर हम क्या तरीक अजिम करते हैं, हमने एक पीछे question में भी किया था, जब हमने नॉटल लगाया था, कि जिस ब्रांच में हमें निकालना, उस ब्रांच में हमने current source अजिम कर लिया, एक ampere का, यहाँ पर हम एक voltage source अजिम कर लेंगे, इस ब्रांच में एक ampere का, sorry, एक volt का, इसमें voltage source हमने अजिम कर लिया, अगर इस ब्रांच में current निकालना, कितनी current जा रही है, तो हम उस current voltage से, इस ब्रांच के around equivalent हम resistances निकाल सकते हैं, जो कि V by I है, तो इसमें दोखो KVL लगा दी, इस वाले लूप में KVL लगा दी, तो यह आगया 2 into हमारा I-2V, तो यह, यह जो current है, इधर 2V चली जा रही है, और इधर से हमने अजून किया कि I current निकल लगी है, मतलब इधर से यह I current जा रही है, और इधर यह 2V, तो इस ब्रांच में कितनी जाएगी, जो 2 ohm का resistance है, इसमें हमारी I-2V, और minus V, तो actual में जो हमने KVL लगाया, वो KVL कहां लगाया है, वो KVL हमने इसमें लगाया है, इस वाले loop में लगाया है, ना कि इसमें, KVL इसमें लगाया है, यह KVL लगाया तो यह 2 I-2V, minus V is equal to 0 आगया, जैसे हमने सीधे हमें I-V नहीं पता, वी कोम ने मानलो 1 ले भी लिया, तो इससे I-KVL निकाल सकते हैं, या फिर VY-I सीधे से निकाल लेंगे, तो यहीं से हमारा जो resistance आगे 0.4 Ohm आगया, तो सीधे से VY-I का ratio निकाल लिया, और कैसे केवल औकेवल इस वाली ब्रांच में KVL लगा के, उसके बाद देखते हैं, question number 80 है, कि if the interconnection of ideal sources shown in the following figure, अब देखते हैं, कि following figure it is known as 60V sources absorbing power, यह जो 60V sources power को absorb कर रहा है, मतलब current इसके अंदर जा रही है, direction बता रहे current को, which of the following can be the value of current in source I, value of the current source I, यह जो current source है, इसकी value कितनी होगी, वो हमको बताना है, यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर यह हो रहा है, इधर से कुछ current आ रही है, वो current इसमें यह absorb कर रहा है, और इसमें जा रही है, मतलब इधर से कितनी current आ रही है, 12A, और इसमें कितनी current आ रही है, आई, तो इसमें कितनी करन जाएगी 12-I, तो यह चीज है, हमें I बताना है, तो इसको हमने I1 ले लिया, 12-I को I1 ले लिया, तो यहां से के निकला I is 12-I1, I का मायर इससे क्या हो जाएगा, हमारे 12 से कम हो जाएगा, तो यहां पर solve करने का और कोई तरीका नहीं है, फिर से बात करते हैं, थोड़ा सा इसको लेके, कि इधर तो current है 12-I1, जैसे इधर में docker हो, यह current है 12-I1, इधर जो current जा रही है, उसको मैंने कुछ I1 मान लिया, और इ I1 का sum 12 के equal हो गया, तो सीधी सी बात है, कि जो हमारी इन दोनों पर कोई भी current बोलो, या तो I1 पूछ लो, या I1 दोनों ही 12 से कम value के होगी, ओक एवल एक option में 12 से कम value है, 10A, तो बागी तीनों option इस वज़े से हमारे कलात हो गए, तो यह question इस पर based है, उसके बाद बात करते ह ले, तक current ratio I2 upon I1 हमको I2 upon I बताना है, मतलब यह I2 और यह I बताना है, और यह दोनों हमारे inductances है, तो देखो हम क्या करते है, I2 की value निकालना चाहते है, देखो I2 कैसे निकालेंगे, current division rule opposite लगता है, पहले टोटल current लिखो, I2 आपका L2 के अंदर है, तो आप इसमें L1 को multiply करो upon L1 plus L2, अब हमें I2 upon I बताना है, इस I को इधर ले जाएंगे, तो I2 upon I क्या आजाएगा, L1 upon L1 plus L2, मतलब opposite वाला resistance, अगर आप इधर I2 लिख रहे हैं, तो इधर L1 लिखो उपर, और नीचे तो sum लिखोगे, तो यह आ जाएगा, यह आगे, L1 upon L1 plus L2, तो सीधे सीधे solve हो सीरीज LCR circuit में resonance हो जाता है, तो XL is equal to XC होता है, और यह फर्मूला हमारा होता है, यह वाला फर्मूला करेक्ट है, D, root R square plus XL minus XC का whole square है, क्योंकि XL XC का equal है, तो हमारा यह कट गया, और root R square के देदे का kvr, तो यहाँ पे kvr आ जाएगा हमारे impedance, इस वज़े से, तो देखोग अब 85 सम दिखेंगे next में